हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है मूसा और इस वीडियो में हम borewell motor का इंस्टॉलेशन सीखेंगे। जो हमारा सबमर्सिबल पंप आता है बोरवेल के लिए, हम इस इसके फिटिंग किस तरह करना है तो हम वो सीखेंगे इसमें। कि मैंने आपको इस वीडियो में ए टू जेड बताया है कि पाइप के ss niple किस तरह बिठाना है, जॉइंट किस तरह करना है और साथ ही पैनल का वायरिंग वगैरह। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। दोस्तों ये हमारा मोटर है, तो हम इसे मोटर को ओपन करते हैं और मैं आपको इसका जो है वो सामान वगैरह दिखा देता हूँ। देखिए ये जो वायर है इस मोटर का, ये केबल है और उसके ऊपर स्टार्टर रखा हुआ है और ये जो है हमारा पाइप है और ये कुछ सामान है। देखिए ये प्याज रबर रस्सी बांधने के लिए और ये हमारी क्लेम पट्टी, उसके नीचे फ्लैंग है, ये टेक कैनिन बंडल बांधने के लिए और ये ss niple है हमारी और ये union non return valve, union नहीं है इसमें, टेप और ये आपको ये जो चीज़ें हैं वो ले लेनी है। तो हम इस मोटर को करते हैं ओपन। ओपन करने से पहले आपको देखिए यहाँ पे लॉक लगा है, ये लॉक को निकाल देना है। मोटर का हम ये देखिए पहले पंप निकाल लेते हैं। ये है मोटर का पंप और जो दूसरे वाला है उसके अंदर मोटर है, तो हमें ये पंप बाहर निकाल दिया है हमने और अब इस मोटर को बाहर निकाल लेते हैं। तो मोटर को आप बाहर निकाल दीजिए और उस पर जो कवर वगैरह आता है वो पैकिंग वो उसकी वो निकाल दीजिए बाहर। तो मैं आप मैं आपको जो है मोटर भी दिखा देता हूँ कितने एचपी का है, कितना स्टेज है इसका। तो जो ये मोटर का नीचे है लगा हुआ स्टिकर, तो ये देखिए यहाँ पे के डब्ल्यू एच पी लिखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे। एच पी मतलब कितने एच पी है, किलो वाट, किलो वाट और एच पी। तो ये डेढ़ एच पी का मोटर है और बीस स्टेज है इस मोटर का पंप। और ये हमारा केबल और स्टार्टर, बाकी सामान जो है वो सब यहाँ पे रेडी है। और ये देखिए निप्पल वगैरह। तो हमें अभी चलिए इसमें सबसे पहले हमें बोर के इस मोटर में हमें पानी डालना है। जो हमारा सबमर्सिबल पंप है उसका आप ये जो नट्स ऊपर के है वो खोल दीजिए और इसके अंदर जो है पानी डालिए उस सुराख में, ताकि ये जो है मोटर में आपको पानी डालना है। अगर आप पानी नहीं डालोगे तो ये मोटर जल जाएगा। और पानी डालने के बाद स्क्रू इसे इस तरह से टाइट कर देना है। अब हम इस केबल का ज्वाइन करते हैं जो कि हमारा वो वायर है ऊपर रखा हुआ। तो अगर देखिए दोस्तों ये जॉइंट कैसा करना है वो भी मैंने इसमें बताया है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा डिटेल में देखना चाहते हैं कि जॉइंट किस तरह लगाते हैं तो आप मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो दिया है जॉइंट का स्पेशल, तो आप वो वीडियो को देख देख सकते हैं। तो ये जॉइंट लगाने के लिए देखिए आपको आगे पीछे जॉइंट करना है। इसके लिए आपको प्याज रबर यानी कि जो हमारा वाटरप्रूफ रबर आता है वो चाहिए और अपना इलेक्ट्रिक टेप चाहिए। तो ये देखिए हम इसके ऊपर प्याज रबर लगा रहा हूँ मैं और ये हमको इलेक्ट्रिक टेप से प्याज रबर लगाने के बाद इस तरह से टेपिंग कर देना है और पूरे इस तरह से हमारा जो है वो जॉइंट कंप्लीट हो जाता है। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो है जॉइंट किस तरह लगाते हैं आप वो देख सकते हैं।
जॉइंट कंप्लीट होने के बाद हमें जो ss nipple है वो पाइप में लगाना है। तो ये ss nipple जो हमारी यहाँ पे लगेंगी, जो हमारा पाइप का जो दो मुंह आता है, तो इसको बिठाने के लिए जो है वो ऑयल से बिठाना पड़ता है। लेकिन उससे पहले हम जो है इस निप्पल पे कुछ निशानी निशानी लगा देना है, किस काय की वो भी बता देता हूँ मैं। ये जो हमारे सुराख देख रहे हैं, इसमें नट बोल्ट जो लगेंगे हमारे पाइप लगाने के बाद ये सुराख दिखता नहीं है, तो हम इस पर निशानी लगा देंगे कि हमारा ये सुराख यहाँ पे है। तो आप जो टेप देखिए उस सुराख के सीधान में इस तरह से जो है वो टेप लगा दीजिए ताकि हमें सुराख का जो है वो पता चल जाए। नहीं तो क्या होता है, अगर आप पाइप बिठा दोगे तो आपको सुराख नहीं मिलेगा, नट बिठाने के लिए थोड़ा तकलीफ जाता है जैसा। तो आप दोनों निप्पल पे इस तरह से टेप मार दीजिए ताकि हमें जो है वो, आप चाहे तो उसका जो है साइज़ माप भी लेके रख सकते हैं कि हमारा ये सुराख जो है इतने इस जगह पे है, तो आपको इतना ये कर लेना है। अब हम चलिए इस निप्पल को उस पाइप में बिठाते हैं। तो निप्पल बिठाने के लिए आपको देखिए इस तरह की पट्टी चाहिए जिससे हम पाइप का मुंह फैलाएंगे। और इस ये ऑयल है, इसको ऑयल को अच्छे से आपको गर्म कर लेना है, बहुत बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए तभी आपका है वो पाइप बैठेगा। और इसको देखिए पाइप को इस तरह से आपको ऑयल में डालना है और थोड़ा गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा मतलब यानी कि इतना गर्म करना है कि हमारा जो पाइप है वो ज़्यादा नरम भी ना हो और ज़्यादा कड़क भी ना हो, इतना आपको करना आना चाहिए। और उसके बाद क्या करना है, जो हमारी पट्टी है गर्म होने के बाद देखिए हमारा जो पाइप है वो थोड़ा नरम हो गया और आपको पट्टी से उसका उस जो सामने का जो मुंह है ये पट्टी से इस तरह से जो है वो फैला देना है ताकि जो हमारा निप्पल का जो मुंह है वो अटका नहीं, अटके नहीं। देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से जो है आपका निप्पल बैठ जाएगा। अब हमें इसमें निप्पल तो बैठ गया, अब इसमें हमें नट लगाना है। तो देखिए नट लगाने के लिए हमने जो टेप मार्क किया था तो हमें उसे वो सुराख का पता चल जाएगा। तो आप इस तरह से उसमें सुराख कर दीजिए और आपको नट लेना है और उस सुराख में इस तरह से बिठा देना है। देखिए मैं इसमें ठोक के बिठा रहा हूँ नट, थोड़ा सुराख बड़ा कर लेते हैं और ये देखिए नट जो है वो अंदर चले गया। अब उसके दूसरे साइड में हमें उसका स्क्रू लगा देना है, बोल्ट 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 का स्क्रू लगा देना है और उसको जो है वो अच्छे से टाइट कर देना है स्क्रू को। लेकिन उससे पहले जो है ये ऑयल हमें पोंछ लेना है, कपड़े की मदद से आप ऑयल जो है वो पोंछ लीजिए। और इसका टेप का काम हो गया, अब इसे आप निकाल के फेंक दीजिए। वो हमने निशानी के लिए डाला हुआ था।
और इस तरह से आपको जो है वो पूरे बोल्ट को टाइट कर देना है। मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ यहाँ पे, मैं इसे बाद में टाइट कर लूँगा। इसी तरह से हमें जो है वो दूसरा जो है निप्पल बिठाना है। चलिए उसे भी बिठाते हैं। तो हमने ये जो है दूसरी निप्पल और उसका दूसरा पाइप का सिरा ले लिया है। और इस तरह से आपको देखिए ऑयल के डिब्बे में इसे पहले वाले की तरह ही, पहले वाले पाइप की तरह ही थोड़ा गर्म करना है। ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है और ज़्यादा मतलब ठंडा भी नहीं रखना है, नॉर्मल रखना है ताकि हमारा जो है सिर्फ निप्पल बैठ जाए। इस तरह से आप वो को फैला दीजिए, निप्पल इस तरह से बिठा के इसमें नट वगैरह लगा दीजिए और इसे जो है वो टाइट कर लीजिए नट को। इस तरह से हमारे जो है वो दोनों निप्पल बैठ के जो है वो रेडी हो जाते हैं। अगर आपको ये डिटेल्स में देखना है किस तरह बिठाते हैं तो उसका भी वीडियो आप जो है वो देख सकते हैं। अब हमें जो सबसे ऊपर वाला जो मुंह आता है उसमें इस तरह से टेफ्लॉन टेप मार के जो सामने का मुंह है वो रेडी कर देना है, फ्लेंग वगैरह लगा के। अब हमें जो है वो पंप बिठाना है। तो पंप देखिए उस पर टेफ्लॉन टेप लगा दीजिए निप्पल पे आप, और पंप को इस तरह से कस दीजिए निप्पल में। तो हमारा जो ये पंप है इस तरह से फिट हो जाएगा। ये जो हमारा पंप है वो फिट होके पूरा रेडी हो गया। अब हम इसे मोटर में जो है वो ज्वाइन कर लेते हैं। तो ज्वाइन करने से पहले अब देखिए जो हमारा मोटर है उसमें एक कप्पल आता है और उसके अंदर आती है चाबी। तो हमें वो चाबी को डालना है उसे, ये देखिए जो मेरे हाथ में चाबी है और ये कप्पल को इस तरह से डाल के उसे लॉक कर देना है। ये चाबी आपको डालना ज़रूरी है, अगर आप चाबी नहीं डालोगे तो मोटर आपका जो है वो पानी नहीं खींचेगा और नीचे खाली घूमेगा। तो इस तरह से आप जो है उसे लगा दीजिए और जो हमारा पंप है इस तरह से आप बिठा दीजिए और उसके ऊपर जो है नट्स लगा दीजिए और अच्छे से टाइट करिए। टाइट करने के बाद आपको देखिए हमने जो है ये चारों नट को अच्छे से टाइट कर देना है। टाइट करने के बाद में आपका सेटिंग देख लेना है ताकि ये जो पंप है जाम ना हो। तो ये देखिए सेटिंग किस तरह चेक करना है, देखिए जो मैं ऊपर पेचकस से उठा रहा हूँ पंप का वो पीले इस तरह से रहना चाहिए, पीले रहना चाहिए। अगर आपका जो पीले अगर आया है मतलब आपका जो है मोटर वो परफेक्ट फिट हो चुका है। अब हमें इस पर जाली लगा देना है। तो जाली हम देखिए इस तरह से आपको जाली है वो कस देना है, पूरा लगा देना है। अब हमें इसके ऊपर रस्सी लगाना है, थोड़ा सेफ्टी के लिए जो है इसमें रस्सी हमें लगा देना है। तो रस्सी देखिए इस तरह से आप निप्पल के ऊपर जो है वो बांध दीजिए, जो सुराख निकलती है उसमें से इस तरह से दो छड़े निकाल के रस्सी के इस तरह से पूरा अच्छे से रस्सी, रस्सी को बांध दीजिए ताकि वो खुले नहीं। अब जो हमारा केबल बचता है, केबल को भी इसी तरह से बांध लेना है। तो हमने केबल जो है इस तरह से पकड़ लेना है और जो कैनिन बंडल आता है उसे पूरा अच्छे से टाइट बांध देना है, ये ढीला नहीं रहना चाहिए आपका। तो मैंने देखिए पूरा केबल जो है वो बांध दिया है। मोटर के पास भी अब देखिए आपको बांधा हुआ दिख रहा है, उसके ऊपर मैंने टेप मार दिया। तो इस तरह से आप अच्छे से पूरा फिटिंग कर लीजिए।
तो हमारा ये मोटर जो पूरा रेडी हो चुका है और ऊपर जो है जॉइंट तक आपको बाँध देना है ताकि हमारा जो जॉइंट है वो टूटे नहीं। देखिए मैंने जॉइंट के पास भी बांधा है यहाँ पे तीन चार केनिन केनिन रस्सी। अब हम इस मोटर को borwell में डालते हैं। हमारा ये जो है मोटर पूरा कंप्लीट हो गया। देखिए borwell में डालने के लिए आपको अब जिस तरह भी डाल सकते हैं आप डालिए। हम देखिए मैंने रस्सी ले लिया हाथ में और केबल, और आपको देखिए बीच बीच में जो है वायर को थोड़ा थोड़ा बांधना है। जो हमारा केबल आता है पाइप के साथ आपको पंद्रह पंद्रह फुट पे जो है वो बांधना है ताकि हमारा जो केबल है वो लटके नहीं नीचे। इसी तरह से आप जो है वो दोस्तों मोटर को बहुत ही आसानी से फिट कर सक कर सकते हो। तो रस्सी भी, रस्सी को नहीं बांधना है, रस्सी आप धीरे धीरे छोड़िए। तो दोस्तों मैं ये जो है मोटर को पूरा अंदर डाल देता हूँ, फिर हम इसको ऑन करके देखेंगे। मोटर हम पूरा अंदर छोड़ देते हैं। दोस्तों मैंने मोटर को कर दिया फिट और इस तरह से आपको जो है कैप और क्लेम लगा देना है। और ये हमारा है पैनल। पैनल के अंदर आपको वायरिंग किस तरह करना है मैं वो भी दिखा देता हूँ। जो हमारा पैनल है वो देखिए, जो मोटर के अंदर से नीला, पीला और लाल जो वायर आ रहा है, ब्लू, येलो और रेड, तो उसको कलर कोड के हिसाब से लगा देना है। लाल की जगह लाल, येलो के सामने येलो और नीले के सामने नीला। और जो लेफ्ट में देख रहे हैं करंट के वायर, काला और लाल, आपको लेफ्ट में लगा देना है न्यूट्रल और फेस में। तो ये देखिए हमने वायर भी मैंने आपको बता दिया किस तरह लगाना है। अब हम इस मोटर को ऑन करके देखते हैं। ऑन करने से पहले जो है हम इसमें वोल्टेज देख लेते हैं, लाइन कितना है। वोल्टेज जो है हमारा वो इस बटन को दबाने से देखेंगे। तो देखिए दो वोल्टेज तो हमारा ठीक है, ये मोटर को किया मैंने ऑन। अब चलते हैं हम borwell के पास और ये देखिए दोस्तों हमारा जो है पानी आ चुका है। तो देखिए प्रेशर कितना है मोटर को, ये डेढ़ एचपी का मोटर है, बीस Stage है इस मोटर का। तो दोस्तों आप बहुत ही आसानी से मोटर को जो है वो फिट कर सकते हैं। अगर आपको कोई परेशानी आती है, कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट में पूछिए, मैं आपको जो है वो बताने की, सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।